उमा संकर जामने, बाला घाट मत्यप्रदेश, अभी रह रहे हैं यहां नाकपूर महराष्ट में पेसुलाल देवानी धर्मसाला में, कथा के आयोजन में यह है कि हमें तो अच्छा लग रहा है और सब चमतकारिक सक्तियां हैं, हनुमान जी की होंगी, बागिस्वर धाम की हो उन्हें मन की बात भी जानक है और जो उनके प्रस्न थे, वो प्रस्न भी उन्होंने मतलब लिखित में बता दिया और पढ़कर भी बताया गया आम जनता को, पबलिक को बताया गया, नई, बहुत अच्छा होना चाहिए, सनातन धर्म को भी जोड़ना चाहिए, और जोड़ होना चाहिए, इसमें, राम कथा, सिता राम जी का नाम और हनुमान जी की जो चमतकारिक सक्तिया है, वो बहुत अच्छी लगती है, बोलने का तरीका और इस पर्ष्ट वक्ता की तरह है, प्रोचन भी अच्छा है उनका, और होना चाहिए, जोटी उम्र में एकना ग्यान हो कि हम हनुमान 40 अगरे पड़ते तो थे, लेकिन क्या है, अब जब देख रहे हैं, इस पर्ष्ट इनको हनुमान जी की जो सक्तिया है, वो इस पर्ष्ट है और उनको आ रही है, ऐसा हमें समझ में आ रहा है, और हमें भी उससे देख के प्रभाई थी, कि हमें भी हनुमान 40 औ और धार्मिक चीज में तो खिर पहले से हैं और सभी हिंदू या दूसरे समाज के भी अगर इसमें जुढ़ जाते हैं सनातन धर्म में आ जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है हिंदुस्तान एक सनातन धर्म एक यह होना चाहिए हां कता है पहले भी सुने हैं नई इसमें अंतर यह कि चमतकारिक सक्तियां ही एक है जो आम जनता को कहना चाहिए प्रभाविता और आकर्षण का केंद्र बना हुआ है राकर्षित होते हैं लोग हर व्यक्ति जो धरती में जन्म ले लिए जो धरती में आ चुका है वो दुखी है सुखी तो है दुखी भी है लेकिन दुखी और अपना जो कहना चाहिए कल्याड है तू यहां दर्बार में अवस्या आते हैं और उनकी कल्याड में जो हैं कहना चाहिए प्रवचन करता वो उनकी समस्या हैं को हल भी करते हैं आने वाले दिनों में ये है कि सब हनुमान के भक्त बनेंगे और बागेस और धाम की ओर लोग जाएंगे और वहां के दर्शन करने भी लोग जाएंगे एक दर्शनिक इस्थल के रुप में भी बाद में हो सकता है चाहीं तो यहां अभी अब विदेश का तो मैं नहीं कह सकता फिर भी आने यहां भारत के काफी राज्यों से यहां आ रहे हैं चिंदवाड़ा से भी आयते हैं बालागाट से भी हैं महराष्ट से हैं अमरावती से हैं काफी राज्यों से यहां आ रहे हैं मेरा अनुभाव यह है कि सुरू दिन हमारे मामा ससूर के माध्यम से जानकारी लगी हम लोग आये थे उस दिन राम खता हमने सुने और दूसरे दिन दरबार में आके दरबार में उपस्थिती दिए हमारी भी अरजी लगाना था लेकिन अरजी तो अब उपर वाले अब अंतर स्वाह इस मंत का हमने रखे हैं और उसका जाब भी कर रहे हैं हाज से सुरू कर दिये हैं हमने और हमारी एरजी हो जाती है मेरी भी तबियद खराब है मुझे प्रोस्टेट कैंसर है अगर मेरी तबियात अच्छी हो जाती है तो मैं एक बार बागिस्वर्धाम जरूर जांगार जो क्या नाम इनका जो महराज जी है उनसे भी मिलूंगा चरण इस पर जरूर करूंगा ऐसी मुझे एक्षा है मेरी एक्षा है